हमेशा आपके पास ऐसी बेडशीट ज़रूर होती हैं जो आपको पसंद तो बहुत होती हैं, लेकिन आप उसे यूज़ नहीं कर पाते। लेकिन हम उन्हीं पुरानी चीज़ों को यूज़ करके अपने घर को डेकोरेट कर सकते हैं। हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. आज की ये वीडियो आपके बहुत ही काम आने वाली है। पुरानी चीज़ों को रेस्क्यू करके आप अपने घर को तो डेकोरेट कर ही सकते हैं, साथ ही साथ ढेर सारा पैसा भी बचा सकते हैं। फेस्टिवल आ रहे हैं तो नई नई चीज़ें खरीदने का भी मन करता है, लेकिन कुछ पुरानी चीज़ों को रेस्क्यू करके ही जब हम अपने घर को डिफरेंट लुक दे सकते हैं तो क्यों ना दें। तो चलिए ये वीडियो शुरू करते हैं। मेरे पास ये डबल साइड वाली बेडशीट थी जिसे मैं यूज़ नहीं कर पा रही थी, क्योंकि कुछ टाइम पहले जब मैं इसे यूज़ कर रही थी तो इसमें एक साइड से धागे खिंच गए थे। जब भी कुछ चीज़ फंस जाती थी तो इसमें धागे निकल जाते थे और एक साइड बॉबलिंग भी हो गई थी, लेकिन इसकी दूसरी साइड बिल्कुल ठीक थी। तो इस पुरानी बेडशीट को रेस्क्यू करके ही मैं अपने पुराने टेबल को एक नया लुक देने वाली हूँ। जिस साइड बॉबलिंग हो गई थी उस साइड को नीचे रख लीजिए और जो दूसरी साइड है उस साइड को ऊपर रख लीजिए। अब ये बेडशीट बहुत लंबी है, इस टेबल से बहुत बड़ी है, लेकिन मुझे ये इसी साइज़ की बनानी है। इस तरह की पैटर्न वाली बेडशीट में एक फ़ायदा ज़रूर है कि ये पैटर्न ऑल ओवर है और आप इसे साइड से कट कर सकते हैं और साइड से काफ़ी सारा कपड़ा जो है वो बच भी जाएगा। बस आपको ऊपर का जो पैटर्न है वो सेम रख लेना है और जो आपको ये देख लेना है कि आपको नीचे कितना कपड़ा छोड़ना है। तो मुझे जो नीचे का रेक था वो भी कवर करना था, इसलिए मैं इसे लंबा रखूँगी। देखिए दो साइड से तो मुझे कट नहीं करना क्योंकि मैं कॉर्नर से मेज़रमेंट ले रही हूँ, तो बस मैंने दो साइड से इसे इक्वल कर लिया है जितना मुझे नीचे लटकाना था। इस तरह के पैटर्न में आप ऊपर के पैटर्न का ज़रूर ख्याल रखिए, जितना आप एक साइड का पैटर्न रखेंगे उसी उतना ही आप दूसरी साइड का पैटर्न रखिए। उससे क्या होगा, देखने में बहुत अच्छा लगेगा। दोनों अदर साइड का भी मैंने पैटर्न सेम रखा है, आप देख सकते हैं। अब ये साइड की जो लेंथ है ये मैंने 9.5 ली है क्योंकि मुझे नीचे तक कवर करना था। इसे कम ज़्यादा आप अपने हिसाब से कर सकते हैं। मैंने दोनों साइड इतना ही लिया है।
दो अदर साइड पे भी मैंने 9.5 मार्क किया था और प्लस वन इंच और मार्क किया है क्योंकि हमें इसे फोल्ड भी करना है। दो साइड से ऑलरेडी फोल्डेड है तो वहाँ हमें फोल्ड नहीं करना है, लेकिन जिस साइड से हम कट करेंगे वहाँ हमें फोल्ड करना है, इसलिए वन इंच आप प्लस करके ज़रूर लीजिए।
देखिए इस तरीके से ही मैंने मार्क कर लिया है। अब एक चीज़ का मैंने और ध्यान रखा है कि जो मेरा पैटर्न है ना नीचे का वो भी सेम आए। तो आप देख सकते हैं जो मेरा एक साइड फोल्डेड है ना वो उतना ही पैटर्न आ रहा है जितना मुझे फोल्ड करना है। तो यहाँ पे मैंने मार्क कर लिया था। अब इससे एक इंच फालतू मैंने और मार्क कर लिया है, यहाँ से मैं कट करूँगी इसे फोल्ड करने के लिए।
कि मैंने जो वो ये फोल्ड किया है ना, इसमें बिल्कुल पैटर्न सेम आ रहा है। तो सिर्फ आप पैटर्न को फॉलो करके भी ना इसे कट कर सकते हैं, मेज़रमेंट की ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ेगी आपको।
दो साइड जो फोल्डेड है उसमें से एक साइड पे थोड़ा सा प्लेन है तो इसे भी मैं एक फोल्ड करके स्टिच कर लूँगी, जिससे जो प्लेन साइड है ये अंदर चला जाएगा। और दोनों अदर साइड को भी हम इसी तरीके से फोल्ड कर लेंगे। उसमें बस धागा ना निकले इसके लिए आपको छोटा सा लूप अंदर लेना है और दो फोल्ड लेने हैं, एक छोटा और एक बड़ा। तो इतना ही फोल्ड लीजिएगा चारों तरफ से। और देखिए बहुत कम मेहनत और बिना कुछ खर्च किए ही मेरा पुराना टेबल नया हो गया। देखिए बिल्कुल सिंपल से सिंपल डेकोरेशन के साथ भी ना आपका घर का लुक बिल्कुल चेंज हो जाता है। तो आपके पास भी अगर ऐसी पुरानी टेबल है ना, आप उसे चेंज नहीं करना चाहते तो इस तरीके से आप उसे एक नया लुक दे सकते हैं।
इसके ऊपर
ट्रांसपेरेंट वाली प्लास्टिक शीट भी लगा सकते हैं या फिर आप इसे ऐसे भी यूज़ कर सकते हैं।
चलिए
नेक्स्ट DIY देख लेते हैं। मैं पुरानी साड़ियों को यूज़ करके कुछ ना कुछ बनाती ही रहती हूँ। इस तरीके से मैंने बहुत सारी चीज़ें बना के रखी हैं।
इसी पुरानी साड़ी को यूज़ करके मैं डबल साइडेड रनर बनाने वाली हूँ, जो कि आप दो तरीके से यूज़ कर पाएंगे।
एक पुरानी साड़ी से आप पूरा का पूरा सेट तैयार कर सकते हैं। ये मैंने Cushion cover तैयार किए हैं जो कि मैंने पहले तैयार किए थे, तो ये भी मैं आपके साथ आज शेयर कर रही हूँ। ये मेरी एक पुरानी आर्ट सिल्क की साड़ी थी जो हाफ़ अलग थी और हाफ़ अलग थी। हाफ़ साड़ी एकदम ख़राब हो गई थी, उसमें बॉबलिंग हो गई, तो उसकी वजह से मैंने वो हाफ़ पोर्शन निकाल दिया था। सिर्फ हाफ़ साड़ी से ही मैंने ये सेट तैयार किया है। तीन छोटे Cushion cover और दो बड़े और एक मैंने बड़ा पिलो कवर भी इसके साथ तैयार किया है। तो आप इस तरीके से ना पुरानी साड़ी को यूज़ करके आप बना सकते हैं। ये कपड़ा थोड़ा मोटा था तो इसमें मैंने कोई भी अस्तर का इस्तेमाल नहीं किया है, सिर्फ साड़ी से ही बनाया है इसे।
Cushions हम हर तरीके से यूज़ कर सकते हैं, बेड पे, सोफे पे या फिर सिंपल से सिंपल चेयर पे भी आप इसे यूज़ कर सकते हैं और अपने घर को एक अलग लुक दे सकते हैं।
आज मैं इसी बची हुई साड़ी के पीस को यूज़ करके डबल साइडेड रनर भी तैयार कर रही हूँ। बचे हुए पीस में से बनाने के लिए तो सबसे पहले आपको ये मेज़र करना पड़ेगा कि आपके पास कितना कपड़ा है और ये ठीक रहेगा या नहीं। तो इस तरीके से मेरे पास जो लंबा पीस कटा हुआ था ना, तो उसे मैंने मेज़र करना शुरू किया कि ये जो बीच में आ, ये इतना ठीक रहेगा या मुझे कितना लेना है।
तो सबसे पहले मैंने इसको इसके ऊपर लगा के देखा कि ये जो पैटर्न है ये इसके ऊपर अच्छा लग रहा है या नहीं।
तो ये काफ़ी अच्छा लग रहा था। इसके लिए मैंने इसे फ़ोल्ड करके और पूरा लंबा पीस काट लिया। मेरे पास बहुत ज़्यादा लंबा पीस नहीं था क्योंकि मुझे नीचे भी लटकाना था, तो उतना मैंने मेज़र करके इसे लंबाई में कट कर लिया। देखिए इस तरीके से ये लंबा पीस मेरा तैयार हो गया है। अब इसमें नीचे की साइड लगाने के लिए भी मैं दूसरा पीस तैयार कर लूँगी। नीचे लगाने के लिए जो मैं ब्लैक पीस यूज़ कर रही थी, ये भी मेरे पास बचा हुआ कपड़ा था और ये थोड़ा कम था, तो इसमें लगाने के लिए मैंने सोचा कि मैं साड़ी के कपड़े में से इसमें कुछ डिज़ाइन कर दूँगी। तो सबसे पहले तो मैंने इसके हिसाब से इसे कट कर लिया।
ये दो छोटे पीस तैयार हो गए थे। इसे साइड से भी मैंने इक्वल कर लिया और इसे बीच में से ज्वाइंट कर लिया। इसे ज्वाइन करने के बाद इसमें ऊपर से आप टॉप स्टिच भी लगा लीजिए, जिससे इसकी फिटिंग जो है अच्छी बैठ जाएगी। अब इस तरीके से मैंने इसे अपनी साड़ी के ऊपर लगा के देखा तो ये सिर्फ ऊपर के पोर्शन में ही ब्लैक कपड़ा आ रहा था। तो मैंने सोचा कि जो मेरा साड़ी का बचा हुआ कपड़ा है इसे मैं साइड में यूज़ कर लेती हूँ और एक डिज़ाइन भी बन जाएगा।
जब
जब भी आप इस तरह से कोई कपड़ा जोड़ें तो आप मैचिंग का ज़रूर ख्याल रखिए कि वो कपड़ा और कलर उसके साथ मैच कर रहा है या नहीं। देखिए, साड़ी के कपड़े को मैंने साइड में अटैच कर दिया है और इसका सेंटर तो पता चल रहा है, लेकिन दूसरे कपड़े का सेंटर हम मार्क कर लेंगे और एक दूसरे के ऊपर रख के इसे स्टिच कर लेंगे।
दोनों कपड़े की सीधी साइड को हम अंदर की साइड रखेंगे और बाहर की साइड से स्टिच करेंगे। स्टिच करने से पहले इसे टक कर लेंगे जिससे कपड़ा मूव ना करे। ये थोड़ा स्लिपरी कपड़ा है, अगर आपको परेशानी हो स्टिच करने में तो आप पहले इसे कच्चा कर लीजिए। अब नीचे की साइड से हमें इसको शेप देना है, इसके लिए मैं इक्वल पहले मार्क कर लूँगी और इसका सेंटर भी मार्क कर लूँगी और नीचे से हम जो एक्स्ट्रा कपड़ा है उसे कट करके निकाल देंगे। अब इसे नीचे से वी शेप देने के लिए सबसे पहले सेंटर मार्क करेंगे और साइड से मैंने चार इंच और मार्क करके इसे वी शेप में कट कर लिया है। अब इसे स्टिच कर लेंगे। चारों तरफ से थोड़ा सा साइड हमें नीचे खुला रखना है जहाँ से हम इसे पलट सकें।
इसे पलटने के बाद जो सिलाई वाला साइड है वो अंदर चला जाएगा और इसे अच्छे तरीके से प्रेस कर लेंगे। इसके कॉर्नर्स को भी अच्छे से खोल लेंगे और अच्छे तरीके से प्रेस करने के बाद ये अच्छे से सेट हो जाएगा। और इस तरीके से हमें इसके कॉर्नर्स को फिर जो थोड़ा सा खुला हुआ पोर्शन है ना, इसे हाथ से टक कर लेना है। मेरे पास इसमें लगाने के लिए टेसल्स नहीं थे, मार्केट खरीदने जाती तो टाइम भी वेस्ट होता, तो सोचा घर पे ही क्यों ना बना लूँ। तो ब्लैक और वाइट कलर की ना मैं एक्स्ट्रा रील्स हमेशा रखती हूँ क्योंकि मैं हमेशा स्टिचिंग करती रहती हूँ, तो इसलिए ये मेरे पास ब्लैक रील पड़ी थी और मैंने सोचा इसी से मैं टैसल्स बना लूँगी।
ये बहुत ही आसान है, आप रील से भी टैसल्स बना सकते हैं। तो इस तरीके से आपको एक ना शार्प ब्लेड ले लेना है और इस तरीके से इसे कट कर लेना है। देखिए बहुत ही सावधानी से आप इसे कट करिएगा, ब्लेड शार्प लीजिएगा तो इस तरीके से ये कट जाएगा। और इस तरीके से आपको थ्रेड मिल जाएंगे और एक रील में से आप चार छोटे टेसल्स बना सकते हैं। तो अगर मैं इसे डबल फोल्ड कर लेती तो ये थोड़ा छोटा हो जाता। तो इस तरीके से मैंने इसे सिर्फ ऊपर की तरफ से एक लूप में फोल्ड कर लिया है। देखिए मैंने सिर्फ एक लूप ही इसे फोल्ड किया है सिर्फ ऊपर से, और यहाँ पे ही मैं इसे धागे से टाइट कर दूँगी।
बस मैंने यहाँ ऊपर की साइड ही ब्लैक थ्रेड लेके इसे लपेटना शुरू कर दिया और आप काफ़ी सारा यहाँ लपेट दीजिए जिससे ये टाइट भी हो जाए और अच्छे से फिक्स हो जाए।
और अच्छे से फिक्स करने के बाद यहाँ पे नॉट लगाने के लिए मैं एक ट्रिक का इस्तेमाल कर रही हूँ, आप देख के फॉलो कर सकते हैं। बिल्कुल इस तरीके से आप नॉट लगाएंगे ना, बिल्कुल भी नहीं खुलेगी।
और नीचे से इसे बस इक्वल कर लिया है। लीजिए मेरे छोटे छोटे से ये टैसल्स तैयार हो गए हैं। दूसरा टैसल भी मैंने सेम तरीके से ही तैयार कर लिया है। बस इन टैसल्स को नीचे टक कर लेंगे। टक करने के लिए भी मैंने एक ट्रिक का इस्तेमाल किया है। मैंने ये चार तह ली हैं धागे की और इसे मैंने एक साइड से घुसा के टैसल्स में और दूसरी साइड से इस तरीके से फंसा दिया है। तो इस तरीके से इसमें एक लूप बन जाता है। इस तरीके से आपका टैसल्स ना बिल्कुल भी नहीं निकलेगा।
अब दोनों टेसल्स को दोनों साइड पे हमें टक कर लेना है। देखिए, इन छोटी छोटी ट्रिक्स है ना, हमारा काम आसान भी हो जाता है और आपके काम में एक परफेक्शन भी आता है। और देखिए, मेरा ये रनर तैयार हो गया है। मैंने सोचा भी नहीं था कि ये इतना सुंदर बन के तैयार होगा।
यकीन मानिए, इतनी खुशी मिलती है जब आप किसी काम को करते हैं और वो बिल्कुल परफेक्टली डन हो जाता है ना, तो बहुत ही ज़्यादा खुशी मिलती है।
मेरे पास सेम कलर के कर्टन्स भी हैं जिनके साथ ये परफेक्टली मैच हो जाएगा और दूसरी साइड से भी आप इसे एक डिफरेंट लुक देने के लिए ट्राई कर सकते हैं। अगर आपके पास कांच की टेबल है तो उस पर भी आप बिना टेबल कवर के इस रनर को यूज़ कर सकते हैं। बहुत ही सुंदर सा इसका लुक आएगा। आपको मेरा आज का कौन सा DIY पसंद आया और कौन सा लुक सबसे ज़्यादा अच्छा लगा मुझे प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा।
और अगर आप
फर्स्ट टाइम मेरी वीडियो देख रहे हैं या फिर मेरे चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल को प्रेस ज़रूर कर दीजिएगा मेरी आने वाली वीडियोस को देखने के लिए।
मैं
आपके साथ ऐसी ही ढेर सारी नो कॉस्ट DIY और ट्रिक्स और हैक शेयर करती रहूँगी। फिर मिलूँगी मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।